भारत और बांग्लादेश के बीच Asia Cup 2023 के सुपर फोर का आखिरी मुकाबला खेला जाएगा। टीम इंडिया फाइनल में पहुंच चुकी है, वहीं बांग्लादेश की टीम फाइनल से बाहर है। भारत का फाइनल में श्रीलंका से मुकाबला होना है। इससे पहले बांग्लादेश से मैच है और यहाँ मुकाबला कोलंबो में खेला जाना है। मौसम विभाग के मुताबिक भारत और बांग्लादेश के मैच के दौरान बारिश भी हो सकती है। भारत बांग्लादेश के बीच मुकाबले की शुरुआत दोपहर तीन बजे से होगी। मौसम विभाग के मुताबिक दोपहर तीन बजे बारिश हो सकती है। वहीं इसके बाद शाम पाँच बजे से आठ बजे तक बारिश की कम संभावना है, लेकिन आठ बजे के बाद फिर से बारिश की शुरुआत हो सकती है। कोलंबो में सुबह दस बजे के करीब आसपास मौसम साफ था और हल्की सी धूप थी, लेकिन इसके बाद बादल आ सकते हैं। अगर मैच से पहले बारिश हुई तो टॉस में देरी हो सकती है। गौरतलब है कि टीम इंडिया इस मैच के लिए प्लेइंग इलेवन में बदलाव भी कर सकती है। भारतीय टीम हार्दिक पांड्या और जसप्रीत बुमराह को आराम दे सकती है, वहीं शार्दुल ठाकुर और अक्षर पटेल को प्लेइंग इलेवन में जगह मिल सकती है। टीम इंडिया मोहम्मद शमी और तिलक वर्मा को भी आजमा सकती है। भारतीय टीम के पास बेंच स्ट्रेंथ आजमाने का ये अच्छा खासा मौका है। बात करें भारत के प्लेयर्स की तो रोहित शर्मा एस कप्तान, शुभमन गिल, विराट कोहली, श्रेयस, के राहुल, तिलक वर्मा या हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल या शार्दुल ठाकुर, कुलदीप यादव, मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज। अगर बांग्लादेश की टीम की बात करें तो मेहदी हसन मिराज, मोहम्मद नईम या फिर तंजीम हसन, लिटन शाकिब अल हसन, हौद अफीद हुसैन, शमीम हुसैन, नसुद अहमद, तस्कीन, शोरफुल इस्लाम, हसन महमूद। अब ऐसे में आप मैच होने का कितना इंतज़ार कर रहे हैं वो हमें कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें।